हलो वीवर्स मैं कशिश हो स्वागत है आपका निक्स नाइन न्यूस में इस रिपोर्ट में हम बात करें लता मंगेश करी कुछ ऐसे अंसुनिक किस्से के बारे में जिसको सुनके शायद आप हैरान हो जाएंगे और आपको मालूम भी नहीं होगा कि ऐसा भी किया था लता है इस रिपोर्ट में बात हो रही है कि लता मंगेश कर एक समय पर सांसंसत की सांसती भाजबास है और सबसे महत्रपूल बात यहां पर यह आती है कि जब भी कोई सांसत बनता है तो उसको नई डिल्ली में एक आलिशान घर दिया जाता है और साथ इसाथ उसको भत्ता भी द पसंदिती और जब वह भतता आता था वह हमेसे ॉप बहस बेज दिया कर दी है और वहालूंहा बस बात हुआ कराया गया था लगबग एक मेने तक मौत से लड़ने के बाद आखिरकार आजवर कोकिला शान्त हो गई सरकार के तरफ से भारत रतन लतामंगेशकर के निधन पर दो दिन कर शोक रास्ट्रेय जोगोशित किया गया है काईका के अलावा लताजी ने राच्छेसभा के सांसत के राच्छेसभा काम अनूनित संसत से गूशित किया गया था अतने छे सानों के कारेकार में उन्होंने वेतन के बीजे गए जेक्स को कभी सुईकार नहीं किया और हमेशा वापस भीज दिया एक समाजी कारेकरता द्वारा फाइल किये गए आटियाए के बाद यह पदा चला कि लता मंगेशकर के वेतन से संबलत मामले में वेतन लेखा कारेले से लता को भीजे गए वेतन के सभी चेक वापस आ गए इसके लावा लता मंगेशकर ने कभी भी सांसत पेंशन के लिए भी आवेदन नहीं किया तक कि उन्होंने नई दिल्ली में सांसतों को दिया जाने भी स्विकार नहीं किया लटा मंगेशकर के लावा क्रिकिटा सचिन तंदूलकर ने भी सांसद रहते हुए कभी ना तो वेतन लिया और ना है उन्हें ने दिल्ली में सांसदों को दिये जाने वाला घर सुईकार किया सचिन ने अपना पूरा सांसद वेतन अभी लाख रुप ने वाले पहले भार के महिला का सम्मान प्राप्त हुआ दोज़ा साथ में फ्रांस की सरकार में उन्हें लीजन ऑफ ओनर के अधिकारे से सम्मानित किया जो देश का सबच्चे नागरिप पुरसकार है लता मंगेशकर के उपलब्यों को गिनना ना मुम्किन है लेकिन अब लता मंगेशकर हमेशा से ही अपने कमाई हुए पैसों को ही इस्तेमाल करना चाहती है वो राजकोष में जया है और दूसरों के इमानदारी का पैसा हो लेकिन इन्होंने कभी उस पैसे का इस्तमाल नहीं किया लेकिन जब उसके बात संस्वद में मालूम हुई बड़े अध कि यह चीज कब से चलती आ रहे था आप सोच सकते हैं कि कितने सालों से पतादे कि 1999 में चुनी गई थी सांसर और तब से लेके अब 2022 के आखरी समय तक भी हुने कभी भी सांसर का भत्ता नहीं लिया तो यह सुना किस्सा आपको रतामंगेशकर गिवार में कैसा लगा है कि कमें करके जरूर बताये और आगी खबरों के लिए देख तरिये नेक्स्ट्नाइब जाएं